नमस्कार मित्रों। आधुनिक भूगोलवेत्ताओं के जीवन परिचय के क्रम में आज हम बात करेंगे एक प्रमुख भूगोलवेत्ता की, जिनका नाम है जॉन मैकिंडर। सर हैलफोर्ड जॉन मैकिंडर एक प्रतिष्ठित ब्रिटिश भूगोलवेत्ता थे। वे भूराजनीति के क्षेत्र में एक मौलिक व्यक्तित्व के रूप में जाने जाते हैं। उन्होंने 20वीं शताब्दी की शुरुआत में रणनीतिक विचार पर एक अमिट छाप छोड़ी। उनके अमूल्य योगदान ने वैश्विक शक्ति संबंधों की समझ को महत्वपूर्ण रूप दिया है। मैकिंडर का प्राथमिक ध्यान भूराजनीति के क्षेत्र में था, जहां उन्होंने भूगोल, शक्ति और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के बीच जटिल संबंधों का गहराई से अध्ययन किया। उनके अग्रणी कार्य ने वैश्विक भूराजनीति के व्यवस्थित अध्ययन के लिए आधार तैयार किया और विभिन्न क्षेत्रों में रणनीतिक सोच को प्रभावित किया। मैकिंडर की विशेषज्ञता भूराजनीति में थी। उन्होंने वैश्विक भूराजनीति में यूरेशिया के विशाल केंद्रीय भूभाग हार्टलैंड की महत्वपूर्ण भूमिका को रेखांकित किया। रणनीतिक धुरी के रूप में इस क्षेत्र पर उनके जोर ने भूराजनीतिक विमर्श पर गहरा प्रभाव डाला। मैकिंडर का सबसे महत्वपूर्ण योगदान हार्टलैंड थ्योरी की उनकी संकल्पना में निहित है, जिसमें यह प्रस्ताव दिया गया था कि इस विशाल क्षेत्र पर नियंत्रण विश्व प्रभुत्व प्रदान करेगा। इस विचार ने भूराजनीतिक रणनीति पर काफी प्रभाव डाला और जिसने बाद के शीत युद्ध के सिद्धांतों पर एक स्थायी छाप छोड़ी। मैकिंडर की स्थायी विरासत उनके मौलिक कार्यों में समाहित है, विशेष रूप से डेमोक्रेटिक आइडियल्स एंड रियलिटी और इतिहास की भौगोलिक धुरी। इन प्रकाशनों ने उन्हें भूराजनीति में एक अग्रणी चिंतक के रूप में स्थापित किया और आने वाले समय में वैश्विक शक्ति संबंधों पर चर्चा को आगे बढ़ाया। इस संक्षिप्त परिचय में बस इतना ही। आगामी अंक में एक अन्य भूगोलवेत्ता के जीवन परिचय के साथ हम फिर मिलेंगे। धन्यवाद।